हाय गाइस, चलिए बनाते हैं यमी हेल्दी डिफरेंट ब्रेकफास्ट। तो इसको बिल्कुल मिस मत करिए और ज़रूर बनाइए इन तीनों रेसिपीज़ को। इसके लिए हम लेंगे एक बाउल, उसके अंदर हम डालेंगे दो कप ऑफ सूजी को। फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे तीन से चार बड़े चम्मच कर्ड को। कर्ड ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा खट्टा ना हो, नहीं तो जो हमारा बैटर है वो थोड़ा सा खट्टेपन पे आ जाएगा। फिर हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको मिक्स करते हुए थोड़ा-थोड़ा वाटर डाल के एक बैटर टाइप की कंसिस्टेंसी में लाएंगे। इस बैटर को हम थोड़ा सा थिक रखेंगे इस तरीके से। फिर इस बैटर में हम मिक्स करेंगे पोहा को। जी हाँ, मैंने यहाँ पर एक आधी कटोरी, आधा कप पोहा लिया है, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके हाफ एन आवर के लिए सोक करके रखा है। सोक करने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा। उसके बाद हम इसको मिक्सी के जार में ग्राइंड करेंगे। अ, कोशिश करिएगा कम से कम पानी डाल के इतना थिक प्योरे बना के उसको ग्राइंड करें। अब हम जो पोहे का ग्राइंड करा हुआ मिक्सचर है उसको हम डालेंगे अपने सूजी वाले बैटर में और उसको बहुत ही अच्छे से स्टर करेंगे। ये देखिए यहाँ पे अगर आपको मिक्स करते समय लगे बैटर बहुत ही ज़्यादा थिक हो रहा है तो आप दो चार चम्मच पानी डाल के रख दीजिएगा, नहीं तो ज़्यादा पानी मत डालेगा क्योंकि ये बैटर थोड़ा सा धीरे-धीरे पतला हो जाता है। ये देखिए अब हम इसको यहाँ पे कवर करके रख देंगे फॉर थ्री आवर्स। उसके बाद आप देखेंगे ये बैटर कुछ इस तरीके का हो जाएगा। सबसे पहले इस बैटर से हम बनाएंगे इडली। तो हम यहाँ पे जो एक्स्ट्रा बैटर है उसको दूसरे बाउल में निकाल देंगे बाकी रेसिपीज़ के लिए। और ये यहाँ पर हाफ बैटर मैंने रखा है बड़े बाउल के अंदर। ये यहाँ पे मैंने लिया है इडली प्लेट्स, जिसको मैं हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ जिससे कि जो इडली है वो इसमें यहाँ पे स्टिक ना हो। इसी तरह मैं सारी प्लेट्स को ग्रीस करूँगी। बैटर में डाला थोड़ा सा सॉल्ट। ये मैंने यहाँ पे लिया है इनो, करीब, अ, three fourth spoon of Eno डल जाएगा बारह इडली के अंदर। इडली इनो डालने के बाद जो आपको काम करना है वो थोड़ा सा फटाफट करना होगा, अदरवाइज़ जो इनो का काम है वो ख़राब हो जाएगा। इसको यहाँ पे मैंने यहाँ पे फिल करा है इडली के अंदर। इसी तरह मैं सारे इडली मोल्ड्स में बैटर को फिल कर लूँगी। उसके बाद उसको इडली प्लेट में लगा करके मैं उसको कुक करने के लिए रखूँगी फॉर अराउंड 18 टू 20 मिनट्स। ये बिल्कुल नॉर्मल इडली की तरह जितने आप आपके कंटेनर में लगता है उतना ही टाइम लगेगा। तो मैं इसको यहाँ पे कुक होने रख रही हूँ फॉर अप्रॉक्सीमेटली 18 टू 20 मिनट्स। ये यहाँ पे मेरा इडली बनके रेडी हो चुकी है। चलिए ओपन करते हैं इस कंटेनर को और देखते हैं कि इडली कैसी बनी है। ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे इसको ओपन करा और आप देख सकते हैं जो इडली है वो बहुत ही अच्छी बनी है और बहुत ही वाइट है। सूजी की इडली जनरली इतनी वाइट नहीं बनती है, लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा पोहा ऐड करेंगे तो ये बहुत ही वाइट बनेगी और बहुत ही अच्छी बनेगी। इसको थोड़ी सी देर ठंडा होने के लिए ज़रूर छोड़ें, एक से दो मिनट, उसके बाद ही इडली को निकालें इस मोल्ड में से। ये देखिए, इडली बिल्कुल भी नहीं चिपकी है और जो इडली है वो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही खिली खिली बनी है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही लाइट है। इसको आप सर्व कर सकते हैं अपनी पसंद की चटनी, सांभर, रसम, किसी के साथ भी बहुत ही वर्सेटाइल। ब्रेकफास्ट में खाइए, डिनर में खाइए, दोनों तरफ हेल्दी। अब हमने लिया है रेस्ट ऑफ द बैटर, उसके अंदर मैंने यहाँ पे डाला है चॉप्ड अनियन, चॉप्ड टमेटोस, फिर मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा ग्रेटेड जिंजर, सॉल्ट, थोड़ी सी रेड चिली और चॉप्ड कोरिएंडर। इसको हम बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर इसमें चॉप्ड ग्रीन चिलीज भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको स्पाइसी खाना अच्छा लगता है तो। इस बैटर को बहुत ही अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसका बनाएंगे उत्पम टाइप। जी हाँ, ये उत्पम बहुत ही अच्छा बन के आता है क्योंकि ये सूजी का है तो एकदम क्रिस्प बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। क्योंकि हमने इसके अंदर पोहा डाला है तो इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने इस बैटर को यहाँ पे डोसा पैन पे स्प्रेड कर लिया है। फिर ये एक साइड से ऑलमोस्ट कुक हो चुका है तो इसको फ्लिप करने से पहले मैंने हल्का सा इसको घी से ग्रीस करा ऊपर की साइड से। फिर मैं इसको यहाँ पे फ्लिप करूँगी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन। अब हम इसको दूसरी साइड से सेकने के बाद इसको सर्व करेंगे प्लेट पे अपनी पसंद की चटनी के साथ। तीसरा ब्रेकफास्ट हम बनाएंगे अप्पे। जी हाँ, यहाँ पे मैंने लिया अप्पा पैन, उसको बहुत ही हल्का ऑयल के संग ग्रीस करा है और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ अपना बैटर। ये देखिए, यहाँ पे आप अच्छे से इसको ग्रीस करिए और इसके अंदर बैटर को पूरा फिल करिए। इसको कुक होने में पाँच से सात मिनट लगते हैं and it just comes out really amazing और एकदम सॉफ्ट। अब हम इसको गैस पे कुक होने के लिए रखेंगे। एक साइड से कुक होने के बाद हम इस पे हल्का सा ऑयल से ब्रश करेंगे और इसको फ्लिप करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और कितना अच्छा इसका शेप आया है। It looks really really yummy and very healthy. एक ही बैटर से तीन नाश्ते कौन नहीं बनाना चाहता। ये देखिए हमारे अप्पे तैयार हो चुके हैं। ये हमने यहाँ पे तीन ब्रेकफास्ट बनाए हैं एक ही बैटर से। तो इस रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करिएगा और ऐसी बहुत सी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.